हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे इस नए साल में, और नए साल की फिर से एक हार्दिक शुभकामनाएँ। और अभी ये कम से कम 10 से 15 दिनों तक कंटिन्यूअसली सभी लोगों को हमारी तरफ से विशेष रहेंगे, बिकॉज़ बहुत सारे वीडियोस नहीं देख रहे होंगे, फर्स्ट ही टाइम इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो उन सभी लोगों के लिए हमारी तरफ से आपके लिए 2023 बहुत ही हेल्दी और वेल्दी दोनों ही अच्छा रहे, ऐसा हमारा शुभकामना आप सबों के लिए रहेगा। चैनल के माध्यम से आज एक स्पेशलिटी केमिकल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, और इस CHEMICAL COMPANY को अगर आपने ख़रीद रखा तो ये आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होगा, बिकॉज इससे पहले आपने इतनी डिटेल्स इस CHEMICAL COMPANY के बारे में शायद ही सुना होगा कहीं पे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ none other than Chemcon speciality chemicals, और ये कंपनी जो केमिकल बनाती है, इसमें जो इनका सेगमेंट है वो सेगमेंट बहुत ही डिफरेंट है। बहुत ही डिफरेंट का मतलब टोटली डिफरेंट है। इस सेक्टर पे दूसरी कोई कंपनी इंडियन स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड नहीं है। एज मेरे जितने नॉलेज के अंडर पे है वो मैं आपके साथ में रख रहा हूँ, बट ऐसी कोई कंपनी अभी तक मार्केट पे लिस्टेड नहीं है। और ये company H D H M D S and C M I C chemical को बनाती है, जो कि कौन से इंडस्ट्री पे यूज होती है, ऑयल फील्ड इंडस्ट्रीज़ में यूज होती है, जैसा कि O N G C, N T और रिलायंस जैसी इंडस्ट्रीज़, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ जैसी CHEMICAL COMPANY जो ड्रिलिंग करती है, ड्रिल करके करने के बाद में क्रूड ऑयल को निकालती है, उस ड्रिलिंग प्रोसेस पे ही इस केमिकल का यूज किया जाता है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो 50% की रेवेन्यू इनकी एच एम डी एस से आती है और ये फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ को जाती है। इसके बाद में एक और है इनका केमिकल जो कि सी एम आई सी है, 30%, 5% की रेवेन्यू यहाँ से आती है, जो एंटी, एंटीवायरल ड्रग्स के रूप में जो कंपनियाँ ड्रग्स बनाती है वहाँ पे इनका ये केमिकल जाता है। तो ये एक बहुत ही बड़ा सेगमेंट है। अभी आप देख पा रहे होंगे जो वर्ल्ड की सिचुएशन है, जो वायरल वायरस की सिचुएशन है, और इसके वजह से हो सकता है इस कंपनी में एक अच्छा आपको सेल्स देखने को मिले आगे चल के, ऐसा आप मान सकते हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसके साथ साथ ऑयल वेल यहाँ पे जो केमिकल है, ये कंपनी ने नॉर्मली ये इनका तीन केमिकल मार्केट में बिकता है, तीन सेक्टर पे ये केमिकल बिकता है। डोमेस्टिक 71%, इंटरनेशनल 29% और एक्सपोर्ट फ्रॉम द जो कंट्री होता है, export are made Countries including USA, South Korea, Germany, China, Japan, UAE, यहाँ पे ये कंपनी माल बेचती है। ग्लोबली दस परसेंट का और चालीस परसेंट का शेयर है इनके पास में। और इससे ज़्यादा इसकी डिटेल्स में अगर मैं बात करूँ तो इससे ज़्यादा डिटेल्स में आपको शायद ही कहीं पे इसकी जानकारी दी जाएगी। तो अगर आ, ये जानकारी आपको कहीं और से भी मिल रही है तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छी बात है। मार्केट कैप वन थाउजेंड करोड़ का, मार्केट का प्राइस जो है थ्री हंड्रेड का, फोर हंड्रेड सेवेंटी एट का इसका हाई है। फाइव हंड्रेड की लिस्टिंग है इस कंपनी की। इसके बाद ये कंटिन्यूसली स्टॉक गिरा है, बहुत ही नीचे स्टॉक का प्राइस गिरा हुआ है। तो ये एक चिंता की बात होनी चाहिए because stock perform नहीं किया है। क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करूँ तो क्वार्टरली इनका रिजल्ट्स ठीक ठाक हो रहा था, बट का यहाँ पे कुछ क्वार्टर से इनकी रिजल्ट बहुत अच्छी नहीं है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि दिसंबर 2019 में इनकी 55 करोड़ की सेल्स थी, वो सेल्स ठीक ठाक इंक्रीज हो रही थी, बट यहाँ पे देखिए जून के क्वार्टर में इनकी 89 करोड़ की सेल्स थी, जो कि हाईएस्ट सेल है पिछले तीन सालों में। और सितंबर में ये सेल्स ड्रॉप हुआ 57 परसेंट, बट हो सकता है कि फिर से ये बढ़े, ऊपर नीचे होता रहेगा। कंपनी का प्रॉफिट अगर मैं बात करूँ तो 25 करोड़ की हाईएस्ट प्रॉफिट है, और अभी जो पिछले क्वार्टर पे इन्होंने रिजल्ट पेश किया इसमें सिर्फ और सिर्फ 8 करोड़ के आसपास में इनकी प्रॉफिट आपको नज़र आ रही होगी। अगर मैं स्टॉक के सी की बात करूँ तो एक साल के अंदर में ये नेगेटिव रिटर्न दिया, क्योंकि हाल ही की लिस्टिंग कंपनी है। दस सालों का इनका जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है वो एट फोर्टी सेवन परसेंट का, बहुत ही अच्छा। सेल्स ग्रोथ टेन ईयर्स का अगर हम लोग देखेंगे तो twenty seven percent twenty three percent के हिसाब से इनका सेल्स बढ़ रहा, बट पिछले पाँच सालों में ये सेल्स चौबीस परसेंट रहा इंक्रीजमेंट में, और तीन सालों में ये सेल्स आपको माइनस दिख रहा। तो यही है थोड़ा सा दिक्कत की बात है कि तीन सालों का जो सेल्स है उसमें हम लोगों को पाँच परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। कंपनी की बोरोविंग की सिचुएशन बहुत ज़्यादा नहीं है, थर्टी एट करोड़ की इनकी बोरोविंग है, जो कि यहाँ पे अगर मैं कैश देखूँ, कैश एंड ऑपरेटिंग एक्टिविटी या फिर cash for the financial activity, वो ग्यारह करोड़ के आसपास में नेट कैश फ्लो दिख रहा। तो डेट टू इक्विटी रेशियो अगर देखा जाए तो थोड़ा सा चिंता वाली बात है, because one thousand crore की मार्केट कैप वाली कंपनी है, इसीलिए बाकी और कोई बहुत टेंशन वाली बात नहीं है। प्रमोटर्स की सॉलिड होल्डिंग है, और प्रमोटर्स ने पिछले तीन सालों में कोई भी शेयर्स, एक भी शेयर्स ना गिरवी रखे हैं ना बेचा है। ये एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है किसी भी कंपनी के लिए। मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस और फंडामेंटल के बेस पे किसी स्टॉक को बाई या सेल करते हैं, मतलब बाई करके होल्ड करते हैं एक लंबे समय के लिए, तो सबसे बेहतरीन जो चीज़ है वो प्रमोटर्स होल्डिंग है। अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग पे किसी तरह की कोई भी छेड़खानी आपको देखने को मिले, मेरा ऐसा मानना है कि आपको तुरंत उस पर कुछ ना कुछ एक्शन लेना चाहिए, या तो स्टेक थोड़ा सा कम करना चाहिए या फिर वेट करना चाहिए कंफर्मेशन का।
जैसा कि यस बैंक पे आपने देखा, बहुत सारे कंपनीज पे देखा। ऐसा मेरा मानना क्यों है? Because देखिए इनसाइड पे जो भी चीज़ें हो रही है वो कंपनी के प्रमोटर्स को पता है। अगर आपके घर में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो वो सबसे पहला जो जानने वाला व्यक्ति होगा वो आप खुद होंगे और दूसरा कोई भी जानेगा उससे पहले आपको ये जानकारी होगी। तो इसीलिए किसी कंपनी में अगर कोई प्रॉब्लम है इनसाइड पे तो वो सबसे पहले प्रमोटर्स को मिलता है। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग बिल्कुल प्लेज नहीं होना चाहिए या फिर डिक्रीज नहीं होना चाहिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अगर ऐसा होता तो ये फंडामेंटल का सबसे बेहतरीन पकड़ने की क्वालिटी होती है किसी शेयर का, उस पर डिसीजन लेना। पब्लिक की 25% की होल्डिंग है, ये थोड़ी सी चिंता की बात है। F I S D I इस स्टॉक पे बहुत अच्छी होल्डिंग नहीं रखते हैं। तो ओवरऑल एक CHEMICAL COMPANY है जिनका सेगमेंट बहुत ही टोटली डिफरेंट है। अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको कुछ साल इसमें देना चाहिए विथ पॉजिटिव इफेक्ट, मतलब आपको इसे ट्रैक करना होगा, इसे ट्रैक करना होगा, इसका फाइनेंशियल रिजल्ट ट्रैक करना होगा। देखिए स्टॉक मार्केट इज़ ऐसा नहीं है कि आपको हर स्टॉक प्रॉफिट दे के जाएगा। बहुत सारे लोग हमें ये कमेंट करते हैं, केमकॉन स्पेशलिटी केमिकल हमने इंट्रोड्यूस किया था जब ये कंपनी आई थी, लिस्टिंग हुई थी, बट आज इसका मार्केट वैल्यू क्या है, थोड़ा सा गिर चुका, लगभग डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट है। बट आप याद कीजिए कुछ ऐसे स्टॉक है जिसने मल्टीफोल्ड रिटर्न्स हमारे चैनल के माध्यम से आपको निकाल के दिया। और ये मेरा कोई ये नहीं है कि मैंने बताया था तभी आपने बाई किया होगा, आपने कहीं और से भी अपडेट देखा होगा तभी आपने बाई किया होगा, तो ऐसा नहीं है। स्टॉक मार्केट ऐसा नहीं है, nobody is hundred percent perfect in the prediction of stock market और any stock and any company. इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा। सेवेंटी परसेंट भी एक्यूरेट हो गए ना तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी इस फाइनेंशियल सेक्टर पे, और फाइनेंशियल फ्रीडम आप, आप अपने आप को महसूस कर सकते हैं। तो 10 में से अगर एक दो स्टॉक आपको लॉस दे रहा तो आपको लॉस वाले स्टॉक को काटना चाहिए, ना कि प्रॉफिट वाले स्टॉक को। तो एग्जिट कर जाइए अगर आपको ऐसा लगता है कि इस कंपनी पे आ, आगे फ्यूचर नहीं दिखता। और अगर आपको लगता है ऐसा तो एक छोटा सा मिनिमम इन्वेस्टमेंट डाल के चुपचाप से बैठिए। लेकिन ऐसा मैं नहीं कहूँगा because chemical sector पे दिग्गज कंपनीज हैं जिस पे आप पैसे लगा सकते हैं। तो ये ओवरऑल रिव्यू थी इस केमकॉन स्पेशलिटी केमिकल्स की, जो हमारे एक मेंबर्स ने हमें इंसिस्ट किया, हमें कमेंट किया, जिसके वजह से हमने इस पे वीडियो बनाया। अगर आपको किसी इस पर्टिकुलर स्टॉक पे आपको चाहिए पूरी डिटेल्स तो आप हमारे को मैसेज कीजिए, हमारे को कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर वीडियो बहुत ही बेहतरीन बना के देने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोस देखने के लिए। Thank you.